नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे कि white cement जो हमारा होता है, white cement और wall putty के बीच में दोनों में दोस्तों अंतर क्या है, यानी कि white cement vs wall putty दोनों का बीच में डिफरेंस क्या है, अंतर क्या है, किसको कहाँ अप्लाई करना है, दोनों का बीच में कॉस्ट क्या है, किसको हमें करना चाहिए और किसको अवॉइड करना चाहिए। तो दोस्त white cement जो होता है, अगर किसी की बजट ठीक ठाक से सपोर्ट नहीं कर रहा है तो भैया सीधे लोग दो कोट का white cement करके घर में छोड़ देता है। और wall putty के केस में अगर आप लोग एक अच्छा क्वालिटी का पेंट करेंगे, एक लग्जरी कैटेगरी का पेंट करेंगे, तो जाहिर सी बात है सबसे पहले बेस कोट में ही हमें वॉल को स्मूथ करना होता है। यानी कि आप दुनिया भर की पेंट कर लो, पेंट आप अपनी दीवारों पर डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर सकते। पेंट करने से पहले वॉल को अच्छे से रेडी किया जाता है, एक अच्छा सफेदी वाला लेयर किया जाता है, तभी जाके हमारा पेंट अच्छा दिखने लायक हो जाता है। लेकिन एक अच्छा बेस हमारा तभी तैयार होगा जब हम लोग दोस्तों wall putty का अप्लाई करेंगे। तो, तो दोस्तों दोनों का बीच में अगर प्राइस की बात करें तो white cement पर भी दोस्तों पॉलीमर होता है और wall putty पर भी पॉलीमर होता है, दोनों ही बेक में आता है, दोनों ही पाउडर फॉर्म में आता है। दोस्तों white cement की बात करें, अगर एक 40 किलो white cement की बात करें तो अप्रोक्स आठ सौ रुपया के बीच में आपको आराम से मिल जाएगा दोस्तों किसी भी पेंट शॉप पर। जबकि wall putty की केस पर भी सेम है, एक 40 किलो wall putty का बैग भी आपको दोस्तों आठ सौ रुपया नौ सौ रुपया में आराम से मिल जाएगा। तो दोनों का प्राइस अप्रोक्स सेम है, लेकिन एक कंडीशन है कि भैया wall putty जो हमारा है, wall putty का जितना खर्चा होता है खरीदने से, उससे कहीं गुना ज्यादा खर्चा होता है वॉल पर पुताई करने से। यानी कि जितना हमारा wall putty लगेगा हमारे घर में, उससे कहीं ज्यादा भैया लेबर चार्ज ले लेता है। अगर एक हजार लेबर चार्ज लेगा, एक हजार का दोस्तों हमारा wall putty की जरूरत है घर पर, तो उसमें दो हजार ढाई हजार आपका लेबर का कॉस्ट आ जाएगा, लेबर का खर्चा आ जाएगा। लेकिन white cement में ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक दिन में एक मिस्त्री, अगर एक मिस्त्री लेबर की बात करें तो एक रूम आराम से फाइनल कर देगा दोस्तों दो कोट white cement लगाने से। लेकिन एक चीज कि white cement आप लोग कभी भी रोलर से नहीं अप्लाई कर सकते हैं, आप दोस्तों ब्रश से ही आपको अप्लाई करना होगा।
तो हमने प्राइस बता दिया दोस्तों। white cement की केस में अगर आपकी दीवार जो है, आप लोग अगर चाहता है कि भैया हमारे जो घर है उसका प्लास्टर का बालू झड़ रहा है, यानी कि अच्छे से उसमें ना तो क्यूरिंग पहले से किया हुआ है या फिर ना कुछ भी हुआ है, लेकिन प्लास्टर हमारा खराब दिख रहा है और इस टाइम हमें भैया पेंट नहीं करना है, इसलिए हम लोग दो कोट का white cement अप्लाई कर देंगे। तो हमारा जो दीवार है, जो प्लास्टर का वॉल है, वो दोस्तों उसमें एक अच्छा बॉन्ड तैयार हो जाता है। बॉन्डिंग दोस्तों, पकड़ जिसे हम लोग कहता है। दो कोट white cement और दोस्तों प्लास्टर के बीच में एक अच्छा पकड़ हो जाता है। लेकिन पकड़ भैया तभी होगा जब अच्छे से प्रॉपर तरीका से क्यूरिंग आप लोग करेंगे आपकी दीवारों पर। जब तक आप लोग दोस्तों क्यूरिंग यानी कि तराई अच्छे से नहीं करेंगे white cement में, तब तक आपका जो दीवार है उसमें आपको उतना पकड़ बिल्कुल भी नहीं आएगा। यहाँ तक कि हाथ रगड़ने से भी हाथों में आ जा सकता है। white cement लगाने का तरीका बहुत ज़्यादा सिंपल है दोस्तों। एक किलो white cement में 750 ml पानी डालें, बस उसे आप लोग प्राइमर की तरह मिक्स करें। करने के बाद 10 मिनट तक छोड़ दे। 10 मिनट छोड़ने के बाद दीवार को अच्छे से भिगो ले, तराई कर ले, साफ सफाई कर ले। करने के बाद पहला कोट white cement का शुरू करें। पहला कोट दोस्तों यानी कि फर्स्ट कोट अगर आप लोग वर्टिकल मोड पर कर रहा है तो सेकंड कोट भैया हॉरिजॉन्टल मोड पर करना होगा। लेकिन फर्स्ट कोट और सेकंड की कोट के बीच में कम से कम आपको 12 घंटा स्पेस देना होगा, यानी कि 12 से दोस्तों 24 घंटा आप दे सकता है। यानी कि आज अगर आप लोग white cement कर लिया, करने के बाद अगले दिन फिर दोस्तों एक दिन छोड़कर फिर आके उस दीवार को तराई कर दो अच्छे से। तराई करने के बाद सेकेंड कोट का अप्लाई करो। फर्स्ट कोट हमने अगर वर्टिकल मोड पर किया था तो सेकेंड कोट भैया आप लोग हॉरिजॉन्टल मोड पर करो। करने के बाद पाँच से छः दिन फिर से उस वाल को दिन में दो से तीन बार क्यूरिंग करो। ये प्रोसेस अगर आप लोग फॉलो कर लेंगे तो 100 परसेंट आपका जो दीवार है उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं क्रिएट होगा। आप लोग दोस्तों जो हमारी वीडियो पर भर भर के कमेंट करता है कि भैया हमने तो white cement डाल ही दिया दोस्त, हमने तो अप्लाई भी कर दिया, लेकिन हमारे हाथों पे आ रहा है यार, वो गलती दोस्त आपका है। आप अगर सही स्टेप्स फॉलो नहीं करेंगे तो भैया बिल्कुल बर्बाद हो जाएगा। और यहाँ तक कि अगर सबसे पहले खासियत है कि अगर बाहरी दीवार पर, एक्सटीरियर दीवार पर white cement अप्लाई करेंगे तो white cement में जरूर डीडीएल का फेविकोल मिलाए ताकि और भी पकड़ अच्छा मिले। और दोस्तों ये था हमारा white cement. लेकिन अगर wall putty की बात करें, wall putty लगाने का प्रोसेस भी कुछ है, लेकिन आपको फॉलो करना होगा। सबसे पहले wall putty को आपको putty मिक्सिंग जो मशीन होता है उससे मिक्सिंग करें। करने के बाद उसे भी दो दस मिनट छोड़ दे ताकि putty के अंदर जितने भी बबल्स होता है भैया वो उड़ जाए।
उड़ने के बाद दोस्तों आपने फिर wall putty का काम शुरू किया। इस चीज़ को याद रखना, एक मिस्त्री अगर काम कर रहा है, एक पेंटर अगर काम कर रहा है, तो एक से लेकर डेढ़ घंटा, डेढ़ घंटा के अंदर वो मिस्त्री जितना भी wall putty वॉल पर पुताई कर सके, जितना भी wall putty डेढ़ घंटा के अंदर लगा सके, उतना ही उसे कहना कि भैया उतना ही मिक्स करो। क्योंकि दोस्त मैं आपको सीधे बता दूं, wall putty मिक्सिंग हो जाने के बाद उसका जो पावर है वो धीरे धीरे खत्म हो जाता है, कम हो जाता है। इसलिए जब भी wall putty मिक्सिंग करने के बाद जितनी जल्दी हो सके वॉल को भैया पुताई कर दो। डेढ़ घंटा बीत जाने के बाद दोस्तों वो wall putty का पावर जो है वो धीरे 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 काम होना स्टार्ट हो जाता है। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना। दूसरा चीज़ दोस्तों, wall putty करते समय कभी भी अगर दोस्तों आप लोग ज़्यादा मोटा करके wall putty करेंगे तो भैया आपका wall putty ऐसे हाथ देने से ठक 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 आवाज आएगा। और wall putty जो है पापड़ी बनने का चांसेस सबसे ज़्यादा यही होता है। ज़्यादा लेयर करके, ज़्यादा मोटाई करके अगर आप लोग wall putty का काम करेंगे तो विश्वास कीजिए दोस्त, उसमें आपका प्रॉब्लम जरूर क्रिएट होगा। इसलिए जब भी wall putty का काम करें तो डेढ़ एम एम से ज़्यादा नहीं रखना उसका थिकनेस, उसका मोटाई दोस्तों। यकीन मानिए आज जो दोस्तों white cement और wall putty का प्रोसेस बताया है, इस दोनों को अगर आपको फॉलो, फॉलो करके आप लोग अप्लाई करेंगे तो आप कभी भी ठकेंगे नहीं दोस्तों। और किसी भी पेंटर अगर चैलेंज कर रहा हूं, मेरी बात को अगर गलत साबित कर दे तो भैया मेरे वीडियो पर आके कमेंट करो, फिर देखना मैं आपसे उस वीडियो के ऊपर दोस्तों एक वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा उस कमेंट के ऊपर। I hope दोस्तों इस वीडियो पर आपको जानकारी मिल चुका होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो सीधे हमें कमेंट करें दोस्त, आपके सवाल का जवाब जरूर देंगे।